केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री शोभा करणलाजे और कर्नाटका विधानसभा में विपक्ष के नेता आर अशोक के खिलाफ मंड्या पुलिस ने एफआईआर दर्ज किया है। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर शोभा करणलाजे ने गणेश जी की एक मूर्ति की तस्वीर शेयर की, जिसे एक पुलिस अधिकारी अपने साथ लेकर जाता हुआ दिखता है। शोभा करणलाजे ने लिखा कि कर्नाटका के मंड्या में प्रथम पूज्य गणेश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। राष्ट्र विरोधियों ने जुलूस के दौरान गणेश प्रतिमा पर पत्थर और चप्पल फेंके और 25 से ज्यादा दुकानें जला दी। सीएम सिद्धरमैया और गृह मंत्री परमेश्वर दोषियों को बचा रहे हैं और घटना को छुपा रहे हैं। पुलिस ने शोभा करणलाजे के खिलाफ नागमंगला में हुई हिंसा के संबंध में सोशल मीडिया पर कथित रूप से गलत जानकारी साझा करने के आरोप में प्राथमिकता दर्ज की है। जिस तस्वीर को शोभा करणलाजे ने मंड्या का बताया था, वो दरअसल मंड्या में हुई हिंसा के बाद इसके विरोध में Bengaluru में हुए एक विरोध प्रदर्शन का था। दक्षिणपंथी हिंदू संगठनों ने Bengaluru के टाउन हॉल के बाहर गणेश जी की मूर्ति लेकर प्रदर्शन करना चाहा। इसकी इजाजत प्रशासन से नहीं ली गई थी और वैसे भी टाउन हॉल के पास धरना प्रदर्शन पर अदालत की रोक है, क्योंकि इससे ट्रैफिक जाम होता है। ऐसे में जैसे ही कार्यकर्ता वहां जमा हुए, पुलिस ने उन्हें प्रिवेंटिव कस्टडी में लिया और उनके हाथों में जो मूर्ति थी उसे पुलिस जीप में रखकर उसका विसर्जन करवा दिया। Bengaluru की इस तस्वीर को शोभा करणलाजे ने मंड्या का बताया अपने पोस्ट में। पुलिस ने इसीलिए भ्रामक पोस्ट करार देते हुए शोभा करणलाजे के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया।
उसका प्रश्न किया तो एफआईआर डालते हैं, वही हुआ मेरे ऊपर और अशोक के ऊपर, ओपोजिशन लीडर के ऊपर पहली बार कर्नाटक में एफआईआर डाला, ये पहली बार हुआ है।
वहीं बीजेपी के वरिष्ठ नेता और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष आर अशोक के खिलाफ भी मंड्या पुलिस ने भ्रामक वीडियो शेयर करने का मामला दर्ज किया है। आरोप है कि आर अशोक ने पाकिस्तान के समर्थन वाले नारे का वीडियो मंड्या का कहकर शेयर किया, जो कि सच नहीं है। शोभा करणलाजे और आर अशोक के खिलाफ मामला भारतीय न्याय संहिता के सेक्शन एक सौ बिरानवे के तहत दर्ज हुआ है, यानी दंगा भड़काने का। बीजेपी का आरोप है कि राज्य की कांग्रेस सरकार द्वेष की भावना से काम कर रही है। हालांकि गृह मंत्री जी परमेश्वर का कहना है कि सोशल मीडिया पर जो पोस्ट बीजेपी नेताओं ने साझा किया है, उसी के आधार पर मामला दर्ज किया गया है। गणेश विसर्जन जुलूस के समय पथराव के बाद मंड्या के नागमंगला में सांप्रदायिक दंगा भड़का था। बीजेपी और कांग्रेस के बीच गणपति की गिरफ्तारी बहस का एक बड़ा मुद्दा बन चुका है। Bengaluru से कैमरामैन कुमार के साथ Nehal Kidwai, NDTV India.